हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है। हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है।
नमस्कार श्रोताओं, अनुगूंज की आज की इस कड़ी के साथ आपके समक्ष उपस्थित हैं हम योगेंद्र टिक्कू।
और सुषमा शर्मा। श्रोताओं, आज हम आपको इतिहास के उस कालखंड में ले चलेंगे, जिस खंड में ग्वालियर जैसे शहर से निकलकर एक युवक बंबई के सिनेमा जगत में एक दैदीप्यमान नक्षत्र बनकर चमका।
श्रोताओं, हम जिस कालखंड की बात कर रहे हैं वो 1930 से आरंभ होता है और जिस नक्षत्र की हम चर्चा करेंगे वो नक्षत्र है दादा साहब फाल्के पुरस्कार विजेता, अभिनेता, निर्माता और निर्देशक सोहराब मोदी।
2 नवंबर अठारह को बंबई के एक पारसी परिवार में जन्मे सोहराब मोदी का पूरा नाम सोहराब मेहरवानजी मोदी था।
सोहराब मोदी का बचपन उत्तर प्रदेश के रामपुर में बीता, जहां इनके पिता रामपुर के नवाब के पास नौकरी करते थे। रामपुर नवाब के पुस्तकालय में उन्होंने उर्दू की पुस्तकें पढ़कर उर्दू सीखी। सोहराब मोदी ने अपनी स्कूली शिक्षा बंबई से की, जहां उन्होंने 1914 में मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की। मैट्रिक की पढ़ाई करने के उपरांत उन्होंने अपने बड़े भाई रुस्तम मोदी की थिएटर कंपनी में काम करना आरंभ किया और संवाद बोलना सीखा।
16 वर्ष की आयु में सोहराब मोदी अपने पिता के साथ ग्वालियर में फिल्मों का प्रदर्शन करने लगे। ये वो समय था जब भारत में सिनेमा नया नया आया था और लोग फिल्म देखना हेय दृष्टि से देखते थे।
अपने उस समय को याद करते हुए सोहराब मोदी ने आकाशवाणी को बताया था।
मेरे बड़े भाई साहब मरहूम Rustam जी साहब ने मुझे एक पाथे का प्रोजेक्टर दिया और वो प्रोजेक्टर लेके मैं अपने वालिद साहब मरहूम के साथ ग्वालियर गया।
This is All India Radio Archive recording. ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और ग्वालियर में मैं अपनी ज़िंदगी as an exhibitor Start की।
This is All India Radio archive recording.
मेरे वालिद साहब मरहूम और मैं, हम दो थे जो वो काम कर रहे थे और वो ज़माना ऐसा था कि फ़िल्में इतनी कामयाब और मकबूल नहीं होती थी।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archive recording.
तो दो रुपए सिर्फ़ किराया था टाउन हॉल का, ग्वालियर के।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
लेकिन वो दो रुपए का किराया पे भी हमारी ज़िंदगी बसर करना बड़ा मुश्किल था।
This is All India Radio archives.
तो मेरे वालिद साहब मरहूम खुद टिकट बेचते थे और जब 10-20 आदमी आ गए देखने के लिए तो उसके बाद वो टिकट खिड़की में से बाहर देखते थे अभी कोई आ नहीं रहा है तो खिड़की बंद कर देते थे और उसके बाद वो जाके थिएटर के दरवाजे
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
खुद ही ओपन करते थे और जो टिकटें उन्होंने बेची थी वो वापस वही ले लेते थे।
This is All India Radio archive recording.
ये ज़माना था जैसे मैंने ज़िंदगी शुरू की। बड़ी मुश्किलों से मैंने अपना इब्तदाई ज़िंदगी का दौर था जो मैंने बड़ी मुश्किलों से काटा है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
सोहराब मोदी ने इसके बाद अपने बड़े भाई के साथ बंबई में एक नाटक कंपनी आरंभ की, जिसमें पारसी थिएटर शैली में नाटक किए जाते थे। उन्होंने इन नाटकों में भाग लेना आरंभ किया और पारसी शैली में संवाद बोलना सीखा। ये पारसी थिएटर विक्टोरियन शैली के नाटकों का ही एक रूप था।
जब 1931 में भारत में बोलती फ़िल्मों का दौर आया तो पारसी थिएटर का महत्व घटने लगा। सोहराब मोदी ने अपने भाई के साथ एक स्टेज फ़िल्म कंपनी बनाई और हेमलेट नाटक पर आधारित नाटक खून का खून का फिल्मीकरण किया, जिसमें अभिनेत्री नसीम बानो को लिया।
उन्होंने 1936 में शेक्सपियर के नाटक किंग जॉन पर आधारित फ़िल्म सैद हवस बनाई, परंतु ये दोनों फ़िल्में चली नहीं। अपने फ़िल्म निर्माण के उस अनुभव के विषय में उन्होंने बताया था।
फ़िल्म प्रोडक्शन तो हमने 1935 में 1935 में हमने फ़िल्म प्रोडक्शन शुरू की।
This is All India Radio archives recording.
उस वक्त मैं अपने भाई साहब मरहूम के साथ एक उनकी खुद की कंपनी थी, नाटक कंपनी, उसमें हम लोग Dramas करते थे।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
बड़े बड़े राइटरों के, जैसे आगा हशर थे, उन ज़माने के शेक्सपियर।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और पहली मर्तबा जब हमारी, हमने फ़िल्म में कदम रखा तो ये Stage play होने की वजह से बड़े भाई साहब मरहूम का यही,
This is All India Radio archives recording.
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
उन्होंने यही सोचा कि इस कंपनी का नाम स्टेज फ़िल्म कंपनी दे।
This is All India Radio archives recording.
सबसे पहला प्ले हमने जो बनाया और सबसे पहली पिक्चर जिसमें मैंने काम किया, वो खून का खून शेक्सपियर के हैमलेट का तर्जुमानी था।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और वो एक्चुअली जैसे stage पे होता है, उसी तरह Stage के तौर पे उसको फिल्माया।
This is All India Radio archives recording.
और उस वक्त पहली मर्तबा जो बाद में ब्यूटी क्वीन के नाम से मशहूर हुई, Naseem, उनको हमने पहली मर्तबा स्क्रीन पे लाए थे।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
सोहराब मोदी ने 1937 में मिनरवा मूवी टोन नाम की फ़िल्म कंपनी बनाकर फ़िल्मों का निर्माण करना आरंभ किया। उनके अभिनय में पारसी थिएटर का प्रभाव साफ़ झलकता था। उनकी फ़िल्मों में लच्छेदार संवादों की प्राथमिकता होती थी। संवाद भी एक विशेष अंदाज में रोबीली आवाज़ में बोले जाते थे। इस कारण उनके स्वर में एक स्वाभाविक रौब और संवाद शैली में आकर्षण आ गया था।
खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है।
सुन लिया बलराम,
अब क्यों चुप हो? क्यों नहीं जहर में बुझे हुए वही तीर हमारी बेकार जिद पर चलाते, जिसने नलिनी का जीवन बर्बाद किया, जिसने महलों से निकाल कर तुम्हें झोपड़ियों में ला फेंका, जो सिवाय जिल्लत और रुसवाई के तुम्हें और कुछ नहीं दे सकी। जा, अपने बेदर्द कानून से मांग, अपने जालिम कौम से तलब कर, जिसको दोहराऊं सबक ही ऐसा सिखलाया नहीं। क्यों खाऊं रहम जब तूने रहम खाया नहीं?
अजरा अजरा, मेरी हालत पे रहम खा। बता दे बता दे खुदा के लिए मेरी लीटिया कहाँ है?
रहम? <laughs> आज पहला दिन है जब ये लफ्ज तुम्हारी जबान से निकला।
मिनर्वा मूवीटोन के बैनर तले सिनेमा तकनीक से बनाई अपनी पहली फ़िल्म आत्म तरंग के विषय में बताते हुए सोहराब मोदी ने कहा था,
मैंने जो पहली पिक्चर बनाई, picture के तौर पे With screen technique जो बनाई, वो
This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग
कुछ मेरे कसूर की वजह से हो या किसी वजह से हो, वो मोस्ट miserable flop बनी थी।
This is All India Radio archives recording.
उसका नाम था आत्मतरंग। जी हाँ वो पिक्चर बनाई मैंने और जब मैं उम्मीद करता था कि उसमें जो कुछ अल्लाह ने मुझे नाम दिया है, उसमें कुछ न कुछ तरक्की ही होगी, लेकिन मैंने देखा कि वो पिक्चर
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
इतनी मिजरेबल फ्लॉप थी कि जब मिनरवा सिनेमा में रिलीज़ हुई तो पच्चीस और तीस रुपए का भी ऑडियंस नहीं मिलता था।
This is All India Radio archives recording.
सोहराब मोदी ने मिनर्वा मूवीटोन के बैनर तले अनेक सामाजिक और ऐतिहासिक फ़िल्मों का निर्माण किया। उनकी उस समय की सामाजिक फ़िल्में थीं मीठा जहर, तलाक और ऐतिहासिक फ़िल्में थीं पुकार, सिकंदर और पृथ्वी वल्लभ।
सोहराब मोदी ने सामाजिक और ऐतिहासिक फ़िल्में ही क्यों बनाई, बता रहे हैं वो स्वयं।
जब मैं स्कूल में था तो history our से मुझे बेहद नफरत थी।
This is All India Radio archives recording.
मैं अपने आप को समझता था कि क्यों अपना एक घंटा वेस्ट करते हैं हमारे स्कूल के प्रिंसिपल्स कि हमें सिखाते हैं कि Akbar ने क्या किया और चार्ल्स the first को क्यों पब्लिक
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग
ने गर्दन मार दी उनकी वगैरह वगैरह। हम क्या करें और हमें किस तरह आगे बढ़ना चाहिए वो हमें बताने की बजाय पुराने राजा महाराजा और शहनशाहों ने क्या किया
This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
वो दिखाते हैं। लेकिन जब मैं फिल्मी दुनिया में आया और कुछ मौका मिला मुझे हिस्ट्री पढ़ने का तो मैंने देखा कि कितना बड़ा खजाना हमारा माजी में है।
This is All India Radio archives recording.
तो मैंने सोचा कि अगर आ, मैं हिस्ट्री के अवर से नफरत करता था तो मेरे जैसे और भी Students होंगे जिनको हिस्ट्री पसंद नहीं आती
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की
होगी। तो हिस्ट्री सिखाने के लिए और पब्लिक के सामने हिस्ट्री ट्रू कलर्स में लाने के लिए मुझे हिस्टोरिकल Pictures बनाना चाहिए।
This is All India Radio archives recording.
और मेरी निगाह सबसे पहले जहाँ दौर जहांगीर पे पड़ी, जो
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
इंसाफ के लिए आज तक उनका नाम कायम है कि बिल्कुल ऑन the स्पॉट वो इंसाफ करते थे।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
अच्छा पुकार बनाते वक्त आपको ये खदशा महसूस नहीं हुआ कि इतनी ज़्यादा लागत के साथ हम इतनी बड़ी एक Film बनाएँगे तो कहीं ऐसा ना हो कि उसकी आमदनी पूरी ना हो?
This is All India Radio archives recording.
जी हाँ वो वो ये तो था मुझे आइडिया, लेकिन मैंने हिम्मत रखी। मैंने कहा, अगर एक पिक्चर ये फ्लॉप गई मेरी और मकबूल आम नहीं हुई तो खैर ज़्यादा में ज़्यादा क्या होगा, मैं बिज़नेस से हट जाऊँगा और दूसरे कोई धंधे में अपना कदम रख दूँगा।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की This is All India Radio archives recording.
लेकिन अल्लाह को मुझे कामयाबी देना मंजूर था तो काफ़ी काफ़ी तकलीफ़ के बाद मैंने ये पिक्चर अपनी बनाई और जब रिलीज़ की तो अल्लाह ने मेरे, मुझे कामयाबी दी।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ और आप सब साहिबान का शुक्रगुजार हूँ कि आज तक आप मुझे उस पिक्चर के लिए दाद दे रहे हैं।
This is All India Radio archives recording.
सोहराब मोदी ने 1944 में फ़िल्म परख बनाई, जिसमें उनकी अभिनेत्री थी मेहताब झावेरी। ये फ़िल्म अपने समय की सफल फ़िल्म थी। सोहराब मोदी ने बाद में अभिनेत्री मेहताब झावेरी से शादी कर ली।
सोहराब मोदी की कुछ अन्य फ़िल्में हैं, एक दिन का सुल्तान, मंझधार, नरसिम्हा अवतार, दौलत, शीश महल, झांसी की रानी, मिर्ज़ा गालिब आदि।
उन्नीस में आई उनकी फ़िल्म झांसी की रानी भारत की पहली टेक्निकलर फ़िल्म थी, जिसमें हॉलीवुड के तकनीशियनों ने काम किया था। इस फ़िल्म में सोहराब मोदी ने राजगुरु का चरित्र निभाया था।
गंगाधर राव, मैं तुम्हारा पुजारी नहीं, झांसी के तख्त का पुजारी हूँ और एक रोज इस तख्त की सेवा के लिए ज़रूर हाजिर हो जाऊँगा। लेकिन उस शक्ति को लेकर जो तुम्हारे किए को मिटा सके, हमारे झुके हुए सरों को उठा सके, झांसी के बिगड़े हुए इतिहास को बना सके।
राजेंद्र सिंह बेदी द्वारा लिखित उनकी फ़िल्म मिर्ज़ा गालिब को उन्नीस सौ चौवन में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार मिला। इस फ़िल्म के विषय में सोहराब मोदी ने बताया था।
मिर्ज़ा गालिब में मुझे जो कुछ प्रेसिडेंट्स अवार्ड मिला, वो तो मानी हुई बात है और बड़ी खूबी से मैंने उस पिक्चर को बनाने की कोशिश की थी और शुक्र अल्लाह का कि वो picture कामयाब हुई और उसमें मुझे प्रेसिडेंट्स अवार्ड मिला।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
लेकिन फाइनेंशियली उस पिक्चर ने मुझे मेरा हौसला नहीं बढ़ाया। मैं और चंद इंटरेस्टेड लोगों ने जो उस पिक्चर के खिलाफ मुखालफत शुरू की थी, वो कुछ मुझे नागवार गुजरा।
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
चंद लोगों ने ये एतराज़ किया कि Mirza Ghalib की दाढ़ी काली नहीं थी, सफ़ेद थी या सफ़ेद नहीं थी, काली थी।
This is All India Radio archives recording.
ये एतराज़ यहाँ तक उन्होंने किया कि उस वक्त के हमारे प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू तक की कंप्लेन इन लोगों ने भेज दी और जवाहरलाल नेहरू साहब ने वो कंप्लेन बॉम्बे के सेंसर बोर्ड को भेजी।
आकाशवाणी संग्रहालय
बॉम्बे सेंसर बोर्ड ने कहा कि ये आपने उस, उनकी दाढ़ी काली और सफ़ेद क्यों रखी?
This is All India Radio Archives recording.
काली थी तब। तो इसके ऊपर बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही है। तो मैंने कहा, हुजूर, हमने, मैंने जो बनाई है पिक्चर, वो काफ़ी ही हिस्टोरिकल इवेंट्स को मद्देनज़र रख के और स्टडी करके, और राजेंद्र सिंह बेदी जिन्होंने इसका स्क्रीन प्ले बनाया, उन्होंने भी काफ़ी उसके ऊपर देखभाल करने के बाद उन्होंने बताया कि क्या उनकी दाढ़ी होनी चाहिए, सफ़ेद या काली।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
तो एक ख़त है मिर्ज़ा साहब का ख़ुद का, जिसमें उन्होंने लिखा कि जब मैंने मेरी दाढ़ी में एक सफ़ेद बाल देखा तो मैंने ये फैसला कर लिया कि अब मैं अपनी दाढ़ी सफ़ेद ही रखूँगा।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
तो फिर हमने डिसाइड किया कि इस तरह हो। सेंसर बोर्ड ने कहा कि ठीक है सब बात तो, लेकिन इसमें जो आपने नई नई बातें इंट्रोड्यूस की, नई कैरेक्टर हैं, तो इसके लिए आपको एक बिगिनिंग में टाइटल देना पड़ेगा कि ये बिल्कुल हिस्टोरिकल नहीं है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
तो उस तरह से मुझे टाइटल देना पड़ा था।
This is All India Radio Archives recording.
शुक्र अल्लाह का कि वो पिक्चर इतनी कामयाब हुई कि मुझे दोनों मेडल्स मिले, सिल्वर के भी और गोल्ड भी, एक ही फ़िल्म के लिए, एक ही साल में, एक ही वक्त।
एक ही फ़िल्म।
1955 में सोहराब मोदी ने विक्टर ह्यूगो के ला मिजरेबल पर फ़िल्म कुंदन बनाई, जिसमें उन्होंने एक गरीब का पात्र किया, जो एक रोटी चुराता है। इस फ़िल्म में उनके अभिनय को सराहना मिली। उन्नीस सौ सत्तावन में आई फ़िल्म नौशेरवान आदिल और उन्नीस सौ अट्ठावन में आई फ़िल्म जेलर में भी उनके अभिनय की भूरी भूरी प्रशंसा हुई।
मेरे शहशाह, रियाया की तसल्ली जब हो सकती है कि हमारे मुल्क की कानून चाँद और सूरज की तरह मुल्क में ज़ाहिर किए जाएँ। रियाया का हर छोटा बड़ा यह समझ जाए कि हमारे मुल्क की कानून ये है। नौशेरवान किसरा जिंदाबाद।
ताज किसरा की सोच में पड़ गए? ये पादरी पागल है, शहर से दूर रहता है, मगर हुकूमत पर हमेशा नुक्ताचीनी किया करता है।
अच्छा है कि हमारी राय में एक ऐसा पागल भी मौजूद है जो अपने पागलपन में पते की बात कहता है। आलिम दीन, जिस अदालत उसके फैसले से राय की तसल्ली न हो, वो अदालत नहीं, डाकुओं का गार है जहाँ वो बैठकर अपने मनमाने फैसले कर लेते हैं।
सोहराब मोदी ने उन्नीस सौ अट्ठावन में आई यहूदी, उन्नीस सौ उनसठ में आई पहली रात, उन्नीस सौ सड़सठ में आई वो कोई और होगा, 1971 में आई ज्वाला और एक नारी एक ब्रह्मचारी और उन्नीस सौ तिरासी में आई रजिया सुल्तान फ़िल्मों में भी अभिनय किया।
सोहराब मोदी दसवें बर्लिन फ़िल्म समारोह में ज्यूरी के सदस्य भी रहे। सोहराब मोदी को कौन से कलाकार पसंद थे, उन्होंने बताया था।
हर एक्टर और हर अदाकार जो पार्ट उनको दिया जाता है वो अपनी समझ से सबसे अच्छे तरीके से पेश करने की कोशिश करते हैं और अवाम उसमें से किसको पसंद करे वो अवाम के ऊपर है। लिहाजा इस सवाल का जवाब भी अवाम को ही देना चाहिए कि वो किस एक्टर को सबसे मकबूल और एक्टर समझेंगे। फन के हिसाब से तो हैं काफ़ी अदाकार हैं स्क्रीन पे जिनके बीच कोई कंपैरिजन नहीं किया जाता।
शायद आप।
अब दिलीप कुमार हैं, राज कपूर हैं, अमिताभ है, धर्मेंद्र हैं, काफ़ी अदाकार हैं जो अपना अपना काम और अपना अपना पार्ट बहुत ही खूबी से अदा करते हैं। लेकिन किस रोल में किस वक्त कौन एक्टर कामयाब होता है वो आवाम के ऊपर है।
सोहराब मोदी को 1980 में भारतीय सिनेमा में उनके योगदान के लिए सर्वोच्च सम्मान दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया।
28 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को छियासी वर्ष की आयु में सोहराब मोदी का निधन हो गया। आपको अनुगूंज की आज की ये कड़ी कैसी लगी, हमें ज़रूर बताइएगा। तो अब हमें यानी योगेंद्र टिक्कू,
और सुषमा शर्मा को दीजिए अनुमति।
नमस्कार।
नमस्कार।